हेलो दोस्तों, ये है Honda activa 7G जो कि काफ़ी जल्दी इंडिया में लॉन्च होने वाली है और कितना प्राइस होगा इसका, क्या क्या न्यू फीचर्स इसमें देखने के लिए मिलेंगे, ये सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों फ्रंट की बात करें तो इसमें एलईडी हेडलैम्प्स मिलेंगे, हेलोजन इंडिकेटर्स मिलेंगे और इंडिकेटर्स के नीचे क्रोम फिनिश भी मिलेगी। बाकी जो इसका फ्रंट का डिज़ाइन है ये अभी वाली एक्टिवा से सिमिलर होगा। दूसरा चेंज इसके टायर्स में होगा। अब न्यू एक्टिवा में 12 इंच का टायर मिलेगा फ्रंट में और डिस्क ब्रेक भी इसमें मिलेगा। और दोस्तों न्यू डिजाइन के अलॉय व्हील्स भी Activa 7G में मिलने वाले हैं। अगर सस्पेंशन की बात करें तो फ्रंट में टेलीस्कोपिक और रियर में स्प्रिंग लोडेड हाइड्रोलिक सस्पेंशन इसमें मिलने वाले हैं, जो कि इसकी राइडिंग क्वालिटी को और भी ज़्यादा कंफर्टेबल बना देंगे। दोस्तों इसके इंजन की बात करें तो इसमें 124.92 सीसी का single cylinder four stroke liquid cooled FI BS6 engine मिलेगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 11.33 एचपी की और टॉर्क जनरेट करता है 11.6 एनएम का। अब रियर लुक की बात करें तो दोस्तों इसके रियर को पूरी तरह से रीडिज़ाइन करा गया है। इसके रियर में काफ़ी ज़्यादा मेजर चेंजेस किए गए हैं। इसमें बिल्कुल न्यू डिज़ाइन की टेल लाइट मिलेगी जो कि काफ़ी अच्छी लग रही है देखने में। बिल्कुल शार्प डिज़ाइन की इसमें टेल लाइट मिलने वाली है। न्यू ग्रैब हैंडल मिलेगा और काफ़ी बड़ा इसमें पीछे की साइड मड फ्लैप भी मिलेगा। अगर बात करें इसके हैंडल बार की तो राइट में आपको सेल्फ स्टार्ट का बटन मिल जाएगा और लेफ्ट साइड में हाई बीम लो बीम के कंट्रोल्स मिलेंगे और हॉर्न मिलेगा और साथ में उसके नीचे आप देख सकते हैं इंडिकेटर्स के कंट्रोल मिलेंगे। और दोस्तों एक और बड़े चेंज की बात करें तो वो इसकी बूट स्पेस में देखने के लिए मिलेगा। अब न्यू Activa 7G में 37 लीटर की बूट स्पेस मिलेगी। और इसकी सीट की बात करें तो इसमें काफ़ी सॉफ्ट कुशनिंग की सिंगल सीट मिलेगी और जो सीट हाइट है ये इसकी रहेगी 760 mm की और साथ में काफ़ी अच्छी इसमें 138 mm की ग्राउंड क्लियरेंस भी मिलने वाली है। तो दोस्तों इसके लुक्स की बात हो गई, फीचर्स की बात हो गई, अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। तो न्यू Activa 7G का एक्स शोरूम प्राइस अस्सी हज़ार रुपये से स्टार्ट हो सकता है। तो दोस्तों ये थे सारे updates new Honda Activa 7G के बारे में। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि आपको बाइक्स के और कार के न्यू अपडेट्स मिलते रहें। Thanks for watching.